दोस्तों, अभी से कुछ दिन पहले मैंने dhani one freedom credit cards के बड़े बड़े बेनिफिट्स के बारे में बात किया था, लेकिन आज बारी है dhani one freedom credit cards के डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करने का। तो चलिए शुरू करते हैं। तो dhani one freedom card के क्या डिसएडवांटेजेस हैं? मुझे लगता है कि मुझसे ज्यादा शायद आप लोग जानते होंगे, लेकिन जितना मैं जानता हूं उतना इस वीडियो में बताऊंगा, और वो भी जो इनका दावा है उन्हीं दावों को पॉइंट टू पॉइंट यहां पर रखने की कोशिश करूंगा। जैसे कि नंबर वन, ये एक क्रेडिट कार्ड है, लेकिन ये क्रेडिट कार्ड नहीं है, ये एक क्रेडिट लाइन है, या इसे एक तरह का डेबिट कार्ड कह सकते हैं। आप इसे क्रेडिट कार्ड के तरह यूज बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अगर आप ऑनलाइन कहीं पेमेंट करते हैं तो आप डेबिट कार्ड वाले सेक्शन में जाकर के ही इसके थ्रू पेमेंट करेंगे। तो नंबर वन पॉइंट कि ये क्रेडिट कार्ड नहीं है, बल्कि एक क्रेडिट लाइन है, डेबिट कार्ड है। नंबर टू कि आप इस कार्ड को जब भी यूज करेंगे तो आपको दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा। एक बहुत ही चर्चित कहावत है कि बकरे को हलाल करने से पहले बहुत खिलाया पिलाया जाता है। आप में से बहुत सारे लोग इस कहावत का मायने मतलब बखूबी समझ गए होंगे। जो नहीं समझे उनके लिए मैं दो तीन लाइन बता देता हूं। इनका जो दो परसेंट कैशबैक वाला बेनिफिट है, इसे आप लॉलीपॉप भी कह सकते हैं, यानी कि बकरे को हलाल करने से पहले खिलाने पिलाने वाली बात भी आप कह सकते हैं। नंबर थ्री, इजी ईएमआई और कैशबैक। तो आप देखिए, आपको लगता होगा कि अरे हम तो कुछ भी खर्च करेंगे, हमें इजी ईएमआई मिल जाएगा, हम आराम आराम से दो तीन महीनों में पेमेंट करेंगे, हमारे लिए आसानी हो जाएगी। लेकिन जितना आप आसान समझ रहे होते हैं वो उतना ही ज्यादा टफ हो जाता है, उतना ही ज्यादा मुश्किल हो जाता है। कैसे होता है मैं आपको एक कैलकुलेशन करके बताता हूं। एग्जाम्पल के तौर पे कि आपने चार सौ पचास रुपए का कोई अपना मोबाइल फोन रिचार्ज किया या कुछ भी रिचार्ज किया इस dhani one card को यूज करके। रिचार्ज करने के बाद क्या होगा कि आपका जो परचेज होगा साढ़े चार सौ रुपए का, वो आपको ऑटोमेटिकली तीन ईएमआई में दिखाने लग जाएगा, यानी कि आप तीन ईएमआई में उसे पे करेंगे। इसके साथ साथ प्लस में जो आपको करना पड़ेगा वो मंथली सब्सक्रिप्शन चार्ज, यानी कि एक सौ पचास रुपए आप हर महीने ईएमआई तो देंगे ही, इसके अलावा आप हो सकता है एक सौ निन्यानवे रुपए का सब्सक्रिप्शन चार्ज मंथली हो, किसी के साथ दो सौ निन्यानवे होता है, किसी के साथ चार सौ निन्यानवे होता है। मिनिमम अगर एक सौ निन्यानवे भी मान ले तो एक सौ पचास तो आप देंगे ईएमआई का, और दूसरा आप देंगे हर महीने सब्सक्रिप्शन चार्ज एक सौ निन्यानवे रुपये, तो लगभग दो सौ रुपये सब्सक्रिप्शन चार्ज और एक सौ पचास रुपये आपका जो परचेज किया है उसका ईएमआई, तो टोटल आपको पड़ेगा साढ़े तीन सौ रुपये महीने का। तीन महीने तक आप पेमेंट करेंगे तो आपको पड़ जाएगा एक हजार पचास रुपये। आपने खर्च कितना किया? चार सौ पचास रुपये।
अब बताइए कि एक साधारण आदमी जिसे आसानी से कैलकुलेशन नहीं आता है वो भी कहेगा कि भाई ये सौदा बड़े घाटे का है, 450 रुपए खर्च करेंगे और 1050 रुपए का पेमेंट करेंगे, ये कोई एक समझदार व्यक्ति तो नहीं कर सकता। और जो कैलकुलेशन नहीं जानता वो भी कहेगा कि भाई ये तो हमारे साथ धोखा है कि साढ़े चार सौ रुपए का खर्च करें और एक हजार पचास रुपए का पेमेंट करें। ऐसा तो कहीं होता नहीं, लेकिन ऐसा सिर्फ और सिर्फ होता है धनी वन क्रेडिट कार्ड में। तो ये एक बड़ा इसका डिसएडवांटेज है। इसके बारे में डिटेल में कभी नहीं बताया जाएगा कार्ड एक्टिवेट करने के समय। आप में से कितने लोगों को बताया गया? जब हमारे पास कार्ड आया था तो मुझे भी नहीं बताया गया था कि आपको एक सौ निन्यानवे रुपये मंथली सब्सक्रिप्शन चार्ज देने होंगे। एक महीना जब बीत गया, जब हमारे को मैसेज आया तो मैंने देखा अरे ये तो भाई एक सौ निन्यानवे प्लस एक सौ बावन, हमारा ईएमआई एक सौ बावन था तो एक सौ निन्यानवे प्लस एक सौ बावन, मैं तो देख के चौंक गया। कस्टमर केयर से बात किया तो वो कह रहे कि नहीं नहीं सब कुछ लिखा हुआ है, आपने पढ़ा नहीं होगा, आपने ध्यान नहीं दिया होगा। बताइए कितने लोग पढ़ते हैं, कितने लोग ऐप में सारी चीजों को डिटेल में पढ़ करके समझते हैं बताइए। 95%, 99%, 99% तक लोग नहीं पढ़ते हैं, नहीं देखते हैं कि क्या लिखा हुआ है, टर्म्स एंड कंडीशन, क्या इसमें चार्जेज है, क्या सब्सक्रिप्शन। जो उन्हें कॉल पे बताया जाता है उन्हीं बातों पर लोग ज्यादातर यकीन करते हैं। और ये dhani वाले जो है ना, ये कॉल करके ही ज्यादातर लोगों से कार्ड को एक्टिवेट करवाते हैं। एक बार एक्टिवेट हो गया, मंथली सब्सक्रिप्शन शुरू हो गया, तो उसके बाद देखिए किस तरह से ये बकरे को हलाल करने की तरह अपने कस्टमर्स को ये हलाल करते हैं, अपने कस्टमर्स को लूटते हैं। आप में से बताइए कि आप में से कितने लोगों को इसके बारे में बताया गया होगा कि आपको हर महीने सब्सक्रिप्शन चार्ज दिया जाएगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताइए। तो ये सारे बड़े बड़े डिसएडवांटेजेस हैं इस dhani one credit card के। क्रेडिट कार्ड नहीं, डेबिट कार्ड या क्रेडिट लाइन कह लीजिए। बाकी कैशबैक की बात करें तो कैशबैक आपको हर बार नहीं मिलता है, कैशबैक शुरुआत में मिलता है। जब कार्ड एक्टिवेट करने का समय आता है ना, जब कस्टमर केयर का फोन आता है तो वो कहेंगे कि आपको कैशबैक मिलेगा, आप कार्ड एक्टिवेट कर लीजिए। लेकिन ये मिलता है सिर्फ और सिर्फ शुरुआत में, बाद में आपको नहीं मिलेगा, हर बार आपको नहीं मिलता है। तो ये सारी चीजें इसके बारे में जानना जरूरी है। क्योंकि मैंने जब पहले वीडियो बनाया था जिसे dhani वालों ने डिलीट करवा दिया, उसमें लगता है लोगों ने हजारों ऐसा कमेंट किया था कि हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ, हमें भी नहीं बताया गया और हमें भी धोखे में रख करके हमारे कार्ड को एक्टिवेट करवा लिया गया और अब हमसे पैसे वसूले जा रहे हैं, डेली कॉल आते हैं, हमारे ऐप में पैसे ऐड होते जा रहे हैं, हमारे सिबिल स्कोर इंपैक्ट हो रहा है। इसके सिबिल स्कोर के बारे में भी एक वीडियो हम बाद में बनाएंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में डिस्कस करना बहुत लंबी बातचीत हो जाएगी। तो ये है dhani one card Ke Disadvantages, यानी कि बड़े बड़े नुकसान। बाकी अगर आप लोगों को इसके बारे में कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।